एक सवाल की बात कर रहे हैं, एक स्कोर की बात नहीं कर रहे।
प्रैक्टिस सेट पे आइए। अब क्वेश्चन नंबर के आगे वन पढ़ते हुए भी अफसोस होता है जी। प्रैक्टिस सेट का क्वेश्चन नंबर वन, एक क्वेश्चन नंबर फोर था और क्वेश्चन नंबर वन था। क्वेश्चन नंबर फोर हम कल डिस्कस करेंगे, वन हम आज करेंगे जी। कल क्यों नहीं आना? कल क्या है? किधर चला जाऊं? तो देखें क्लास पढ़ा के चला जाऊंगा। Okay, sorry. Following is the labour data of a company for a given week. आज तादाद इतनी थोड़ी क्यों है?
वो बंद है लिबर्टी।
लिबर्टी बंद है, आते सारे इधर से हैं तो लिबर्टी बंद है।
लिबर्टी से भी आते हैं।
लिबर्टी से कौन आता है? एक आता ना, तो एक नहीं आना चाहिए था, ये बाकी क्यों नहीं आए?
वो मेरा दोस्त है ना, हर किसी का एक एक दोस्त है।
नहीं हर क्या बात है। Following is the labour data of a company for a given week. जी पाँच दिन है हफ्ते में, हमने डिफरेंट यूनिट्स बनाए हैं हर दिन में और आवर्स हर दिन में जितना जितना काम किया वो हमारे पास मौजूद है। अब क्वेश्चन में हमें ये देखना पड़ेगा कि क्या हमें पेमेंट आवर की बेसिस पे होती है, यूनिट्स की बेसिस पे होती है। ये हमें रिक्वायरमेंट में शायद कहीं पता लग जाए। You are required to prepare a schedule. आपने एक शेड्यूल बनाना है जिसमें क्या होगा, शोइंग डेली अर्निंग, रोज़ का आप कितना कमाते हैं यह आपने बताना है। आवरली रेट, आवरली रेट कितना है, पर आवर आपको कितने पैसे दिए जाते हैं, and the labour cost per unit. Sir पीछे आवरली रेट मांगा हुआ है, यहाँ पे पर यूनिट मांगा हुआ है, तो मेरे ख्याल में टोटल अर्निंग्स निकालनी पड़ेंगी, उसको डिवाइड करेंगे नंबर ऑफ आवर्स पे तो आवरली रेट आएगा, और नंबर ऑफ यूनिट्स पे डिवाइड करेंगे तो लेबर कॉस्ट पर यूनिट आ जाएगी। तो बस ये फर्क है इसमें। Assuming a hundred percent bonus plan, ये हंड्रेड परसेंट बोनस प्लान का क्या मतलब है जी? बोनस के बारे में मैंने आपको बताया था कि बोनस मिलता है टाइम सेव्ड पे, तो टाइम आपने जो, अ, एक्चुअल टाइम टेकन है, अच्छा टाइम, अ, सेव्ड का क्या फॉर्मूला है? Time allowed minus time taken. तो टाइम टेकन तो उसने बार आपको आठ आठ घंटे हर दिन का बताया हुआ है। हंड्रेड परसेंट का क्या मतलब है सर? जितना बेसिक रेट आपको मिलता है ना, वही रेट आपको बोनस का हर घंटा बचाने के लिए भी मिलेगा। Okay, with a base wage of rupees six per hour, ये तो उसने बता दिया, and a standard production rate of thirty units per hour, ये स्टैंडर्ड प्रोडक्शन उसने आपको बता दी। तो स्टैंडर्ड को एक्चुअल के साथ कंपेयर करके हम बोनस निकाल सकते हैं। मसला ये है कि उसने मुझे ऊपर बोला है कि आवरली रेट निकालना है, तो ये जो छह पर आवर दिया हुआ है ये क्या है जी? ये बोनस से पहले का है भाई, जो ऊपर आपको वो आवरली रेट मांग रहा है ना, वो टोटल अर्निंग्स पे बता रहा है कि इफेक्टिव बताओ कितना बढ़ा। बोनस इस छह में शामिल नहीं है, ये तो बेसिक पे है भाई। तो आपको बोनस निकालना पड़ेगा, ओवर टाइम निकालना पड़ेगा, टोटल अर्निंग निकालनी पड़ेगी, उसके बाद नंबर ऑफ आवर पे डिवाइड करना पड़ेगा, फिर आपके पास पर आवर इफेक्टिव रेट आएगा। ओके, तो ये काम आपने करना था। हो गया था ये सवाल? नहीं हुआ था? कोई बात नहीं दोस्त, हम कैलकुलेट कर लेते हैं। सबसे पहले है हमारे पास डेज, जी, सबसे पहले अगर हम देखें तो एक्चुअल आवर्स वर्कड कितने हैं भाई? चालीस। किधर चालीस लिखा है? आठ है भाई। नहीं टोटल नहीं, हमने तो डे वाइज करना है, डे वाइज करना है। बेसिक रेट क्या है जी? इसको बी बोलते हैं और ये है सिक्स, सब में ही सेम हमारा रेट होगा। और अर्निंग्स कितनी होंगी? बेसिक अर्निंग्स या बेसिक पे कहें इसे, C is equal to A into B, सब में ही अड़तालीस, फोर्टी एट। कोई मसला? यहां तक कोई इशू नहीं। नेक्स्ट पे अब हमें निकालना है बोनस। सवाल में ओवर टाइम नहीं है तो उसको फारिग कराएं, बोनस पे आइए। बोनस के लिए मुझे क्या चाहिए? मुझे चाहिए डिफरेंस टाइम अलाउड का वर्सेस टाइम टेकन का। ओके, तो टाइम टेकन पहले ले लेते हैं जी, वो सवाल में गिवन है, बल्कि यूनिट से बात करते हैं, यूनिट से बात करते हैं, यूनिट्स लिखें पहले, उसके बाद टाइम की बात करते हैं। टाइम टेकन तो मेरे पास वो आ ही रहा है। यूनिट्स कितने बनाए जी? टू सेवेंटी, दो सौ दस, तीन सौ, दो सौ चालीस, दो सौ साठ। लीजिए ये मेरे पास आ गए यूनिट्स। एक्चुअल टाइम टेकन है मेरे पास। अब आइए जी स्टैंडर्ड टाइम अलाउड कितना था, ये आपको जरा ना तरीके से कैलकुलेट करना पड़ेगा। गौर कीजिएगा, उसने आपको बताया है कि तीस यूनिट बनते हैं एक घंटे में, यही बताया उसने। मुझे आवर्स सेव्ड चाहिए, मुझे तो डाटा आवर्स में चाहिए, ऐसे ही है। गौर कीजिए, तीस यूनिट्स बनते हैं एक घंटे में, कैसे ही है। एक यूनिट कितने में बनेगा? वन डिवाइड बाय थर्टी। ये दो सौ सत्तर कितने में बनने चाहिए थे? यही मेरा स्टैंडर्ड होगा ना, यही मेरा स्टैंडर्ड होगा। Two seventy units, one divide by thirty into two seventy, बताइए नाइन आवर्स, नौ घंटे में बनने चाहिए थे। तो स्टैंडर्ड टाइम नाइन हो गया। मैंने कितना टाइम लगाया? एक घंटा बचा लिया। तो टाइम सेव्ड कैसे निकलेगा? F is equal to E minus A, one. Ji
sir मैंने ऐसे कैलकुलेट नहीं किया।
जी
मैंने 300 को जो कि जैसे पहले सेवेंटी है ना, मैंने टू सेवेंटी को डायरेक्टली थर्टी से डिवाइड किया है तो उससे नाइन आवर्स आ गए।
ओके, कोई बात नहीं, बिल्कुल ठीक है, वो भी ठीक है, एक ही बात है, वो एक ही बात है।
नाइन माइनस एट करके
बेसिकली आप 270 को डिवाइड बाय 30 कर रहे हैं तो यही कर रहे हैं असल में आप, ठीक है। ये ज़रा, अ, कुछ मेरे जैसे है उनके लिए है, ठीक है। आप डायरेक्ट जाना चाहते हैं बिल्कुल चले जाएं, वैसे ही है। यहाँ पर आइए, यहाँ पर 30 यूनिट्स एक घंटे में बनते हैं, एक यूनिट 1 डिवाइड बाय 30 पे, और हमने कितने बनाए 210। आपने सिंपल क्या करना है, 210 यूनिट्स 1 डिवाइड बाय 30 इंटू 210, बताइए 7 आवर्स, 7 घंटे लगने चाहिए थे, हमने कितने घंटे लगा दिए?
सेवन
टाइम सेव्ड माइनस वन, नहीं सर जीरो लिखेंगे प्लीज़, बोनस नेगेटिव में नहीं होगा।
ज़ीरो
ऐसा नहीं होता कि एम्प्लॉयर जो है फिर एम्प्लॉय को कहे अब आपने ज़्यादा घंटे लगाए हैं वापस करो पैसे मेरे, अपनी जेब से पे करो, ऐसा नहीं होता। बोनस या तो होगा या नहीं होगा, ये नेगेटिव बोनस वाली कोई बात नहीं होती। तो अगर आपने कोई टाइम नहीं बचाया तो जीरो। नेक्स्ट पे आके बताइए स्टैंडर्ड टाइम कितना है, 10, इसमें बताइए, और इसमें
eight eight
8.65। ओके, यहाँ पे 2 घंटे बचा लिए, यहाँ पे कोई टाइम नहीं बचा, और यहाँ पर 0.65 आवर्स बचा लिए।
सेवन आया पॉइंट सिक्स सेवन।
सॉरी, चलिए ठीक है, एक ही बात है, 65 है 67 है, ठीक है, राउंड ऑफ है, कोई बात नहीं, 65 67 एक ही बात है। ओके, अब टाइम सेव्ड, अब बोनस निकालना है हमने। Bonus G is equal to F into B, ऐसे ही होगा। जो आपने टाइम सेव किया उसको आपने इससे मल्टीप्लाई करना है। अगर सवाल में लिखा हुआ था 50% है तो फिर आप इसको 50% भी करते हैं। ओके, ये सवाल आपको बताएगा। तो बताइए जी, एफ इंटू बी 6 नहीं बोलेंगे, 0, 2 इंटू छः बारह, zero point six five into छः, Exact four, Four, ठीक होगी बात।
four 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 sir. Yes.
समीरिया मिटा दूं लेक्चर नंबर जे, ब्लू मार्कर चेंज कर लूं, ब्लैक, यार ये पता नहीं लाइट ना हो, चलने दे।
Sir सारा मिटा के दोबारा लिख देना। आज बुला ले सर।
ये वही लोग हैं जो कहते हैं बाबर आजम ठीक नहीं खेलता,
Yes sir.
अजीब लोग हैं यार। Okay, total earnings, bonus plus basic pay, क्या मुझे सी और जी को टोटल करना चाहिए? ऐसे ही है, सी प्लस जी को, तो बताइए 54, 48, 60, 48, 52, ये उससे ज़्यादा लाइट है, ठीक है, ओके।
Sixty eight forty eight
टोटल अर्निंग्स ये आ गई। अब उसने मेरे से क्या मांगा हुआ है जी, डेली अर्निंग तो मेरे पास आ गई, डेली अर्निंग मेरे पास आ गई, मुझे चाहिए आवरली रेट।
आवरली रेट चाहिए। और ये कैसे निकलेगा? Total earnings divided by number of actual hours worked, A में जो लिखे हुए ऐसे ही आएगा। बताइए जी, 54 डिवाइड बाय 8,
Six point seven.
6.75, आगे ये 8 बनेगा, और सॉरी 6 बनेगा, ये बताइए
Seven point five.
seven point five साढ़े छः
6.5। ओके मेरे भाई, सब अच्छा है। और लास्ट पे उसने क्या मांगा हुआ है? Labour cost per unit, labour cost per unit. भाई ये कैसे आएगी?
ये भी समझा दें, ये नहीं आता।
Labour cost per unit, total earning क्या है? एच, नंबर ऑफ यूनिट्स कितने हैं जी? डी में लिखे हुए हैं, तो बस ठीक है। अर्निंग्स को यूनिट पे डिवाइड कर दें, बताइए 0 पॉइंट जी 0.23, 0.2, 0.2,
Zero point two three. Zero point two. Zero point two. Zero point
सब में सेम है।
यस
ओके, यही मांगा गया था आपसे
पहले टोटल कॉस्ट निकाल के नंबर ऑफ
सर, जैसे आपको मुनासिब लगे कर लें, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट नहीं है, सवाल और तरीके से भी हो सकता है, आंसर यही आने चाहिए।
नंबर ऑफ डेज
आंसर सेम आ रहे हैं आपके, बस ठीक है सर। स्कोर होना चाहिए, चाहे विकेट को लग के 3 लिए जाएं, चाहे नो बॉल पे छक्का मारा जाए, चाहे जो मर्जी हो, बस स्कोर बनने चाहिए
सर ये पेपर में ना लंबा नहीं होता।
सर वापस नहीं होता।
एक स्कोर
सर। कोई बात नहीं, आप उसमें लैंडस्केप में आ जाए, बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें क्या इशू है, आप कर लीजिएगा।
छक्का लग गया इस तरह का सर बब बबल बॉल ठीक है ना, ये तो इसके आप
आसिफ अली जरदारी। ओके चलें जी, आइए वापस लर्निंग कर्व पे। लर्निंग कर्व जो हमने कल शुरू किया था, आज इसको ख़त्म भी करते हैं। मिटा दूं ये?
इसमें होमवर्क नहीं है अभी तो कह रहे हैं।
जी भाई, नो वाले भाई मिटा दूं अब? नहीं, जैसे नो बोला था वैसे ही यस बोले, अब अब नहीं बोलेगा।
जी कल बात हुई की, दो तरीकों से हम ये कैलकुलेशन कर सकते हैं। एक होता है टेबुलर मेथड और एक होता है अलजेब्रिक मेथड। लर्निंग का पता ना, याद है? दोबारा बता देता हूँ कि जब आप पहला यूनिट बनाते हैं तो उस पर ज़्यादा टाइम लगता है, और जैसे जैसे आप यूनिट्स बनाना शुरू करते हैं आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है और आपका वक्त जो है वो कम होना शुरू हो जाता है। मकसद हमारा क्या होता है? मकसद हमारा होता है टोटल नंबर ऑफ आवर्स निकालना। क्यों? क्योंकि हम पे कर रहे होते हैं आवरली बेसिस पे। जब तक हमारे पास नंबर ऑफ आवर्स नहीं होंगे हम अपनी लेबर कॉस्ट नहीं निकाल सकते, क्योंकि नंबर ऑफ आवर्स को पर आवर ऑफ पे के साथ मल्टीप्लाई करके टोटल लेबर कॉस्ट निकाली जाती है। तो अगर तो सिंपल उसने बता दिया कि 10 घंटे लगते हैं एक यूनिट को बनाने में, तो जितने भी यूनिट्स होंगे आप उसको इंटू टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक होगी बात। आ, लेकिन जब बात की जाएगी कि हर यूनिट को बनाने में वक्त कम लगता है, तो इसका मतलब है फिर आप स्ट्रेट टेन से मल्टीप्लाई नहीं कर सकते, फिर आपको कुछ वर्किंग्स करनी पड़ेगी। तो वो दो वर्किंग्स करने के तरीके हैं, एक टेबुलर मेथड है और एक है अलजेब्रिक मेथड। इसमें क्या होता है जी, एक टेबल बनाया जाता है, टेबल इज मेड। एक एजम्पशन ली जाती है जो कि अभी हम सवाल करेंगे तो आपको समझ आएगी कि आउटपुट जो है वो हमेशा डबल होगी, यानी एक से दो बनेंगे, दो से चार बनेंगे, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस। ये कोई पच्चीस वाली, बीस वाली, अट्ठाईस वाली कोई बात नहीं है। बत्तीस, चौंसठ, एक सौ अट्ठाईस, बड़ी अजीब सी एजम्पशन है जिसकी वजह से ये मेथड वैसे ही फारिग हो जाता है। ओके, लेकिन बहरहाल पढ़ना तो है। ओके
डबल का मतलब मल्टीप्लाई
जी, बचपन में क्या आपने कभी नहीं खेला जब आपका बड़ा भाई आपको बिठा के कहता था जो मैं कहूँगा इंटू टू करता जाइए, वन इंटू टू, फिर आप देखते थे कहाँ तक पहुँचते हैं आप। तो गालिबन कहाँ तक बा, बात रुकती थी? चौंसठ के बाद एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, एक हज़ार चौबीस, दो हज़ार अड़तालीस, चार हज़ार छियानवे, बस आगे सब चुप हो जाते थे। चार हज़ार छियानवे से आगे किसी को नहीं पता होता था इंटू टू क्या होता है।
ये चौंसठ के बाद
चौंसठ के बाद चलें तो ये इंटू टू इंटू टू वाली बात है कि आउटपुट जो है वो हमेशा डबल होगी। तो ये चीज़ जो है वो यहाँ पे एक अजम्पशन ली जाती है जो कि एक बहुत फजूल किस्म की अजम्पशन है, जिसकी वजह से ये मेथड वैसे ही फारिग हो जाता है। ओके, टेबल बनाया जाएगा, अभी आपके सामने अंदाज़ा हो जाएगा। एजम्पशन ये ली जाती है कि आउटपुट डबल है, और चूंकि आउटपुट डबल होती है एक से दो, दो से चार, चार से आठ, तो आप ये बता सकते हैं एक यूनिट को बनाने में कितना टाइम, दो को बनाने में कितना टाइम, चार को बनाने में कितना टाइम, आठ को, सोलह को, बत्तीस को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि भाई दस यूनिट्स का बता दें, वो आप नहीं बता सकते इसमें। आपसे पूछा जाए पंद्रह यूनिट्स का बता दें, वो आप इसमें नहीं बता सकते। तो सिर्फ कुछ स्पेसिफिक नंबर ऑफ यूनिट्स ही हैं जिनका आप बता सकते हैं। ठीक होगी बात। फिर अलजेब्रिक मेथड, इसमें फॉर्मूला यूज होता है, formula is used, can be made for any number of units. इसमें से आप जो मर्जी कर लें, जितने मर्जी यूनिट्स आप कहेंगे हम निकाल लेंगे, कोई मसले वाली बात नहीं है। ओके दोस्त, परेशान परेशान लग रहा है, खैरियत है, पक्की बात है। दो लोगों की वजह से परेशान हो या वो ग्यारह लोगों की वजह से परेशान हो? दो लोगों की वजह से परेशान हो या वो वाले ग्यारह की वजह से परेशान हो? अच्छा ग्यारह की वजह, दो की वजह से परेशान तो नहीं हो? अच्छा फिर ठीक है, ग्यारह की खैर है, ग्यारह का कोई मसला नहीं। ओके
ग्यारह में दो बार एक एक आता है।
ठीक है जी, हो सकता है वो भी परेशान हो, तो वही टेंशन में हो बेचारे, चलें कोई बात नहीं, part and parcel of life. Note कीजिए, और आपको एक हैंडआउट कल दिया गया था जिसमें एग्जाम्पल नंबर सेवन है जी। आपके सामने एग्जाम्पल सेवन है जी, एक टेबल बनता है इसमें, मैं पहले सवाल पढ़ लेता हूँ। If the first unit of output requires one hundred hours, पहला यूनिट बनाने में सौ घंटे लगते हैं। ये वो बात है जो कि आपको सवाल में लाजमी दी जाएगी कि पहला यूनिट बनाने में कितना टाइम लगता है। अगर पहले यूनिट को बनाने में सौ घंटे लगते हैं and a seventy percent learning effect occurs, और वक्त आपका सत्तर परसेंट नीचे आता जाता है, ये भी परसेंटेज आपको सवाल में लाजमी गिवन होगी। अगर नहीं भी गिवन होगी तो इसका एक तरीका होता है निकालने का, वो वाला डाटा फिर गिवन होगा जिससे हम निकालेंगे, तो वो आप बहरहाल बाद में देखेंगे, फिलहाल तो बेसिक चीज़ है। Determine the production times for total production. Total production हम कह देते हैं जी, अ, सिक्सटीन यूनिट्स, सिक्सटीन यूनिट्स बनाने हैं तो टोटल प्रोडक्शन टाइम निकालें सिक्सटीन, अ, अ, यूनिट्स का। इंक्रीमेंटल पता नहीं क्या लिखा हुआ है, मेंटल शेंटल लिखा हुआ है, छोड़ें इसको। हम टेबुलर मेथड से इस सवाल को करते हैं।
जी टेबुलर मेथड, टेबल बनाइए जी, यूनिट्स। प्लीज खामोशी भाई। जहां जहां टाइम लिखा है वहां वहां आप आवर्स भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। ओके जी जी भाई, चार कॉलम। सोल्यूशन में तो सर ज़्यादा बने हुए हैं, सोल्यूशन देखना शुरू कर देते हैं साथ ही। चलें जी, अब ये टेबल कैसे बनेगा एक दफ़ा देख लीजिए, बाद में नोट कर लीजिएगा। पहला यूनिट बनाने में कितना टाइम लगता है जी? Hundred hours, hundred hours. Total कितने हो गए क्यूमुलेटिव? जैसे आप डेप्रिसिएशन में क्यूमुलेटिव डेप्रिसिएशन निकालते हैं ना, ये उसका टोटल होगा। बताइए, इंक्रीमेंटल इसको छोड़ें अभी, ये एंड पे करते हैं इसको, इंक्रीमेंटल को भी छोड़ें। उसके बाद आउटपुट होगी डबल, आउटपुट डबल होगी। आपका जो एवरेज टाइम है तीस परसेंट कम हो जाएगा, तीस परसेंट कम हो जाएगा। इसको, इसका सेवेंटी परसेंट आपने लेना है, into point seven into point seven करते जाएंगे तो आपका वो ऑटोमेटिकली तीस परसेंट कम होता रहेगा। तो असल में आपका वक्त सेवेंटी परसेंट लर्निंग इफेक्ट का मतलब यह है कि आपका वक्त हर दफ़ा तीस परसेंट कम होता रहेगा। ओके, तो आप इसको जब सेवेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा सेवेंटी। ओके, क्यूमुलेटिव इसको इससे मल्टीप्लाई करें, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास टाइम आएगा वन फोर्टी। ये क्या चीज़ें भी बताता हूँ,
सेवेंटी परसेंट कम होगा, तीस नहीं होगा।
तीस परसेंट कम होगा। लर्निंग इफेक्ट का मतलब यह है कि आपने अब से-, जहां पहले हंड्रेड परसेंट टाइम लग रहा था, अब सेवेंटी परसेंट टाइम लगेगा। ये मतलब है तीस कम हो रहा है। तो आप आसानी के लिए इसको पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो वक्त कम होता रहेगा। कम आपने तीस परसेंट करना है, यानी पहले यूनिट पे अगर सौ लगता है तो अब आपने अगले हर यूनिट पे सत्तर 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 परसेंट टाइम लगाना है। ओके, बात समझ आ रही है कि सत्तर सत्तर परसेंट टाइम अब आपका लगता है, यानी तीस तीस परसेंट कम हो रहा है, इसका मतलब ये होता है। आउटपुट डबल होगी, वक्त मजीद तीस परसेंट कम होगा। बताइए, sorry forty nine, forty nine into four
One ninety six.
One ninety six. Output फिर डबल होगी सेवेंटी परसेंट, बताइए
Thirty four point three.
Thirty four point three, thirty four point three into eight
Two seventy four point
आउटपुट फिर डबल होगी 16, ये फिर 70% कम, बताइए। Into, into point seven,
Twenty four point zero one.
Twenty four point zero one, twenty four point zero one into सोलह,
Three eighty four point sixteen.
Three eighty four point one six. Okay, ये 16 का एक टेबल बना आपके सामने। अब देखते हैं ये चीज़ क्या है। सर आपने पहला यूनिट बनाया, 100 घंटे लगे, ओके, और 100 घंटे ही आपका क्यूमुलेटिव टाइम है। उसके बाद जब आपने दो यूनिट्स बनाए, एवरेज टाइम पर यूनिट कितना है? टोटल टाइम 140। सर पहला यूनिट जब आपने बनाया ना, टोटल थे 100 घंटे। जब आपने दूसरा यूनिट बनाया ना तो 140 घंटे हो चुके थे, मिसाल के तौर पे। अब एग्जाम्पल ऐसे लूँगा फिर आप अफसोस करेंगे। ये पहला ओवर है जी क्रिकेट का, पहला ओवर है। अब सुनते जाइएगा, बीच में अपनी फजूल बातें मत कीजिएगा। पहले ओवर में स्कोर बने 15। और यार चुप कर जाए यार प्लीज, बीच में नहीं बोलना, मैंने कहा बाद में जो मर्जी बोलते रहिएगा, अभी जब समझा रहा हूँ ना तब ना बोलिएगा। पहले ओवर में 15 रन बने। मुझे बताइए, एक आपके ओवर का रेट होता है, एक आपका ओवरऑल रन रेट चल रहा होता है। ओवरऑल रन रेट भी 15 ही होगा, 15 रन पर ओवर। फिर दूसरा ओवर आया, मिसाल के तौर पे इसमें 10 रन बने, टोटल रन कितने हुए आपके? 15 जमा 10 25, और ये कितने ओवर्स में है? 2 ओवर्स में, तो आपका जो रन रेट है वो कितने पे आ गया? 12.5 पे। फिर तीसरा ओवर आया, रन्स बने 7, टोटल रन्स कितने बने जी? 25 जमा 7 32, 3 ओवर्स, तो आपका रन रेट कितना हो गया जी? 11.67। कुछ बात समझ आ रही है कि एक होता है आपका ओवर्स के अंदर जितने रन्स बन रहे हैं, ओवर के अंदर जितने रन्स बन रहे हैं, ओके। फिर एक होता है आपका ओवरऑल एवरेज क्या चल रही है। जब आपके 20 ओवर कंप्लीट होंगे तो आपकी एक एवरेज निकल रही होगी मिसाल के तौर पे 9, कि हर ओवर में एवरेज 9 रन बनाए। इसका मतलब ये कतन नहीं होता कि आपने वाकई 9 बनाए, वो कहीं पे कुछ होता है, कहीं पे कुछ होता है, एवरेज 9 के निकल रही होती है। ऐसे ही है, तो इसका मतलब होता है एक आपकी पर ओवर एवरेज निकल रही होती है। तो क्या ये वही नहीं है? पर ओवर एवरेज क्या है? पर ओवर एवरेज क्या है? ये पर ओवर एवरेज निकल रही है आपकी। अब आपको किसी ने कहा भाईजान पाकिस्तान ने ना 9 रन पर ओवर के हिसाब से ना 20 ओवर खेलनी है। अब आपके जहन में क्या आएगा, अच्छा 20 ओवर खेलें 9 के हिसाब से तो कितना स्कोर होगा टोटल? 180। तो क्या ये कॉलम ये नहीं बता रहा, ये कॉलम ये नहीं बता रहा सर 2 ओवर खेलनी है, 70 रन पर ओवर की एवरेज है, अच्छा 140 किए होंगे। जो बात समझ आ रही है सर? एवरेज ना 24.01 है, कितने ओवर खेलनी है सर? 16 ओवर खेलनी है, मल्टीप्लाई करें, अच्छा इतने रन बनाए होंगे।
कुछ बात समझ आ रही है? तो ये आपको टोटल क्यूमुलेटिव टाइम ये बता रहा है। बात समझ आई? तो अगर इसको यूनिट्स में अब लेकर आए तो सर पहला यूनिट जो है वो सौ में बनता है, क्यूमुलेटिव भी सौ है। जब आपने दो यूनिट्स बना लिए ना तो दूसरे यूनिट पे जितना मर्जी टाइम लगा उसको छोड़ें, आपका टोटल जो एवरेज है ना, ये वाली, ये एवरेज, ये सत्तर पे आ गई। तो आपको फौरन पता लग गया टोटल टाइम तो 140 लगा होगा। फिर आपने तीसरा और चौथा यूनिट्स बना के टोटल चार बना लिए, तो आपकी एवरेज मजीद नीचे आ गई और अब आप 49 के हिसाब से जो है वो घंटे लगा रहे हैं। तो आपको पता लगा अच्छा इतने घंटे लगाए होंगे। यानी जैसे जैसे यूनिट बढ़ाते जा रहे हैं वैसे वैसे आपकी एवरेज पर यूनिट नीचे आती जा रही है। क्यों? क्योंकि आप सीखते जा रहे हैं, आप सीखते जा रहे हैं, एवरेज आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही है और टोटल टाइम तो आपका चले वो तो जाहिर बात है बढ़ना ही है, तो टोटल टाइम मल्टीप्लाई करके वो आपका बनता जा रहा है। ये बात सबको समझ आई? ये इसके कॉन्टेक्स्ट में सबको समझ आ गई कि एक तरफ हमारा एवरेज रन रेट चल रहा होता है, ये हमारा एवरेज रन रेट है, ठीक होगी बात। एक तरफ हमारा टोटल स्कोर चल रहा होता है जिसको हम अपने average run rate into number of overs करते हैं तो वो आ जाता है। ये बात सबको समझ आ गई? ओके, सब अच्छा है, ओके। यहां तो कोई सवाल? अब आता है जी इंक्रीमेंटल टाइम। अब बात को जरा ध्यान से समझना है। हंड्रेड, ओके जी, हंड्रेड। तो अब इनको कह भी नहीं सकते बंद करें, चले जी हंड्रेड। अब गौर कीजिए, आप एक से आए दूसरे पे, एक से दूसरे पे आए, सौ था, यहां पे टोटल हो गया एक सौ चालीस। आपसे अगर कोई कहे पहले ओवर में सौ बने थे, पहले ओवर में स्कोर था सौ, जब दो ओवर कंप्लीट हुए तो स्कोर हो गया एक सौ चालीस, दूसरे में कितना बना होगा? चालीस। कुछ बात समझ आई? उसके बाद आपने मैच छोड़ दिया देखना। फिर आप जब चौथा ओवर हुआ ना, आप तब आए जब चार ओवर कंप्लीट हो चुके थे। आपने कहा यार दूसरे ओवर में मैं छोड़ के गया था तो स्कोर एक सौ चालीस था, अब चौथे ओवर के इख्तिताम पे स्कोर है वन नाइंटी सिक्स, तो इन दो ओवरों में कितना स्कोर बन गया? याद रखिए कि ये दो ओवर्स में अब बना है पॉइंट, ये एक ओवर में बना था, ये दो में बना है। आपने फिर मैच छोड़ दिया देखना, बड़ी कुट पड़ रही है, साइड पे हो, निकल जाओ यहां से। उसके बाद जब आठ ओवर हुए आप तब आए, आपने कहा चार ओवरों में स्कोर था वन नाइंटी सिक्स, आठ ओवरों में दो सौ चौहत्तर हो चुका हुआ है, तो अगले चार में कितना स्कोर बना बताइए? Seventy eight point four. Okay होगी बात। उसके बाद यार ओके जी, तो बात हो रही थी कि जब आप आठवें ओवर में आए तो स्कोर था जी दो सौ चौहत्तर, आपने कहा था चार ओवर में तो इतना छोड़ के गया था, आठ ओवर में इतना हो गया, इसका मतलब है अगले चार ओवर में सेवेंटी एट पॉइंट फोर बन गया, ऐसे ही है। उसके बाद आपने फिर मैच देखना छोड़ दिया, फिर आप सोलहवें ओवर में आए, आपने कहा आठ में इतना बना हुआ था, सोलह में इतना है, तो अगले आठ ओवर्स में कितना स्कोर बना?
One zero nine.
One zero nine point seven six.
109.76। तो ये हमारा इंक्रीमेंटल चल रहा है। लेकिन गौर कीजिए, पहले से दूसरे पे आने पे 40 घंटे लगे, ऐसे ही है। उसके बाद दू-, दूसरे से चौथे पे आने पे इतने लगे, यानी कि आप कह सकते हैं कि यहां पे 16 का इंक्रीज है, लेकिन ये 16 का इंक्रीज एक यूनिट का नहीं है, ये दो यूनिट्स का है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा कि यार दो ओवरों में 140 छोड़ के गया था, चार ओवरों में 196 है, दो ओवरों में ना, अ, 56 स्कोर बढ़ गया है, एवरेज कितना बड़ा होगा? अट्ठाईस अट्ठाईस, अट्ठाईस अट्ठाईस। तो अगर आप इसको, नहीं ये सॉरी गलत हो गया, ये 56 बनता है, हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है, दो ओवरों में तो एक में आपका अट्ठाईस अट्ठाईस बनेगा, बिल्कुल ऐसे ही है, अट्ठाईस अट्ठाईस बनेगा। उसके बाद फिर ये है 4 से 8 का, ये बेसिकली मैं यहाँ पे ब्लैक से लिखता हूँ फिर आपको समझ आएगी। ये है जी यहाँ पे सेकंड यूनिट की बात हो रही है, ये बात हो रही है थर्ड एंड फोर्थ यूनिट की, यहाँ पे बात हो रही है fifth, sixth, seventh and eighth unit की, और यहाँ पे बात हो रही है ninth, tenth, so on till sixteenth, 8 units की बात हो रही है। ठीक होगी बात। तो ये बेसिकली इंक्रीमेंटल का कॉन्सेप्ट है जो कि आपको यहाँ पे नजर आ रहा है। ओके, ठीक होगी बात। अब गौर कीजिए जो मैं बात आपको पहले बताने लगा था, ये 56 का इंक्रीज दो ओवर्स में आया, दो ओवर्स में आया, तो इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको डिवाइड बाय 2 करेंगे तो पर ओवर आप निकाल लेंगे कि 28 पर ओवर बने ही होंगे। फिर ये 78.4, ये 4 से 8 4 ओवर्स में आया, तो अगर आप इसको 4 से डिवाइड करेंगे तो एवरेज आपके पास कुछ ना कुछ आ जाएगा। ये इंक्रीज कितने में आया? 8 में आया, तो बताइए ये आंसर बता दें जरा मुझे।
Nineteen point six.
Nineteen point six.
और ये तो ये वैसे ही एक कैलकुलेशन थी, इसकी, इस कैलकुलेशन की वैसे जरूरत नहीं पड़ती हमें, ये वैसे ही बस एक है आपको समझाने के लिए बता दिया कि देखें वक्त गिर रहा है, लेकिन 12।
Thirteen point
अब इसमें से हमें चाहिए क्या होता है? इसमें से हमें चाहिए होता है ये, उसने हमें बताया कि भाई 16 यूनिट्स हमने बनाने हैं, पर यूनिट टाइम मिसाल के तौर पे लगता है 100 घंटे, तो आप क्या करेंगे 16 यूनिट्स को मल्टीप्लाई कर देंगे 100 घंटों के साथ, तो आपके पास 1600 घंटे आ जाएंगे। इसको आप रेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास लेबर कॉस्ट आ जाएगी। ये तो सिंपल तरीका है, लेकिन जब वो सवाल में बता देगा ना कि भाई लर्निंग चल रही है, तो फिर आपके ये डायरेक्ट 100 नहीं रहेंगे, ये तो सिर्फ पहले के 100 हैं, वक्त के साथ साथ वो नीचे आते रहेंगे। और पता ये लगा सर जी ये बात जो थी वो कुछ और थी, अ, 16 यूनिट्स को बनाने में कितने घंटे हैं, ये टोटल 384.16 आवर्स हैं, ये 1600 नहीं है जैसे आपने कहा था। ओके, ये 384.16 है, तो ये बेसिकली हमें यहाँ पे चाहिए होगा जिसको हम कंसिडर कर रहे होंगे। ठीक होगी बात, ये बात आपको समझ आ गई। तो ये वो क्यूमुलेटिव आवर्स हैं जो कि हमें चाहिए, ये वो क्यूमुलेटिव स्कोर है जो कि हमने चेस करना है। ओके, नहीं होना। वैसे तो तुम्हें ना इसे ट्रक पे बिठा देना चाहिए था जो आया था, चले जाते तुम भी साथ ही। नहीं होना, संडे को होगा इंशाल्लाह। फ़ायदा नहीं, स्टिल देयर आर चांसेस। अगर इ-, इंडिया अपने सारे मैच जीत जाए, अ, अगर, अगर, अ, सुन, इंडिया सारे मैच जीत जाए, अगर जिम्बाब्वे नीदरलैंड या बांग्लादेश से हार जाए और हम सारे मैच जीत जाए,
साउथ अफ्रीका कैसे हो सकता है?
वेरी सिंपल इक्वेशन सर। देखें, इंडिया सारे जीत जाए, पाकिस्तान सारे जीत जाए और जिम्बाब्वे कोई एक मैच हार जाए, we are through the semifinals. तो सर देखें ना, इंडिया सारे जीतेगा तो साउथ अफ्रीका को हराएगा ना, पाकिस्तान सारे जीतेगा तो पाकिस्तान भी साउथ अफ्रीका को हरा देगा।
साउथ अफ्रीका का एक सौ चार नहीं जीता।
सर कहने में क्या है, आ, उम्मीद पे ही दुनिया कायम है, इसी उम्मीद पर तो आप पूरा टूर्नामेंट देख रहे होंगे। बाकी कोई बात नहीं, मैंने तो बता दिया कि ये ऑप्शंस हैं, आगे आपकी मर्जी, समझना समझे, नहीं समझना ना समझे। नोट करें इसे, नोट करें, फिर एक सवाल लिखें, जल्दी करें, टाइम नहीं है, मैंने भी अलजेब्रिक मेथड से भी करना है, फिर लर्निंग रेट स्टॉपेज भी करनी है, फिर एक होमवर्क भी आपको दो सवाल देने हैं। जल्दी हो जाए जल्दी, फिर कल मुझे इस्लामाबाद भी जाना है कल।
तो लहू भाई का उसने बोला है फैसल वडा।
और यार नोट कर मेरा भाई,
पढ़ाएगा कौन?
मैं पढ़ा के जाऊंगा।
देखते हैं करवा जाते।
वजह
जाओ तो वापसी आए ना।
हो गया नोट, लिखें सवाल, सवाल लिखिए। A and company is producing a product, और यार शौकत एंड कंपनी लिख लो यार, Shaukat and company is producing a product, जो समझ में आते हैं लिख लो। Z I M B A B W E, ये होते हैं शौकत के स्पेलिंग। अजीब आदमी हो यार। Shaukat and company is producing a product, the process has the nature of, the process has the nature of, the process has the nature of learning effect at 90%. The process has the nature of learning effect at 90%. Labor hours required to produce first unit, labor hours required to produce first unit are 20 labor hours. Labor hours required to produce first unit are 20 labor hours.
Required, prepare a learning curve table, prepare a learning curve table for 32 units, prepare a learning curve table for 32 unit, uh, for, uh, uh, 32 units using, using number 1 पे लिखिए टेबुलर अप्रोच, टेबुलर अप्रोच, और 2 पे लिखिए अलजेब्रिक अप्रोच। 1 पे लिखिए टेबुलर अप्रोच और 2 पे लिखिए अलजेब्रिक अप्रोच। आप टेबुलर अप्रोच से कीजिए, अलजेब्रिक अप्रोच अभी देखते हैं। जल्दी हो जाए, वक्त नहीं है। 2 मिनट में ये सवाल आपका होना चाहिए।
मैंने मैंने आधे
Produce one unit. First unit.
और फर्स्ट यूनिट है शहजादे, कौन हो भाई तुम यार? तुम वो हो ना? नहीं तुम वो हो, मुझे पता है। तुम भी वही हो ना? तुम भी वो हो ना? नहीं वही हो, मुझे पता है, तुम दोनों वही हो। घबरा क्यों जाता है यार, परेशान क्यों हो जाता है मेरा भाई? शर्मिंदगी होती है? अच्छा, डर जाता है भाई, उस दिन भी डर गया था। हो गया सवाल?
यस सर।
बलोची भाई, बलोची में बोला करें कि नहीं सर थोड़ा सा रह गया, क्या कहेंगे?
हमें रह गए।
कम में रह गया?
हमें।
तू भाई मेरा भी सवाल कर यार। अभी तक उसामा ने सवाल लिखा सिर्फ। यार बात सुनिए, यार ये वाला जो सवाल है ना, लेबर कॉस्टिंग का पास्ट पेपर नंबर टू, ये, ये मुझे पूरी क्लास के लिए प्रिंट चाहिए, मैंने को होमवर्क देना है। पास्ट पेपर टू है स्मार्ट प्रोसेसिंग वाला, इसका रिक्वायरमेंट यहाँ पर है। बेशक एक पेज रखना ना, पूरी क्लास के लिए आपने प्रिंट आउट लेना है, मैंने होमवर्क देना है साढ़े बारह से पहले पहले, ठीक है। हाँ जी भाई, हो गया सवाल। अभी तक उसामा ने सवाल ही लिखा है। जी सर, कितना आपका बत्तीसवें यूनिट का क्यूमुलेटिव टाइम आया? सॉरी,
Total sir three seventy seven point
377.2। पहला गैर ख़त्मी गैर सरकारी नतीजा बताइए।
Three seventy seven point nine two.
377.92, बस पॉइंट्स की खैर है, 377 आना चाहिए एटलीस्ट। अभी पता नहीं मुझे ठीक है अभी के नहीं, सबका आ रहा तो इसलिए बोला है, अभी बोर्ड पे देखते हैं क्या आंसर आता है। अभी तक उसामा ने सवाल ही किया, सिर्फ एक कॉलम भी फुल नहीं हुआ उसामा का। बातें उसामा से करा लो जितनी मर्जी। जी सर हो गया, क्या आंसर आया आपका? 377, सबका यही आंसर आ रहा है। ओके, फिर यही होगा।
जिसमें टोटल क्यूमुलेटिव टाइम कैलकुलेट करना तो इंक्रीमेंटल टाइम में टोटल कितना
नहीं, मैंने टेबल कहा था बनाने को, तो तीनों कॉलम बनाने हैं आपने। इंक्रीमेंटल टाइम की ना अभी मैं बताता हूँ ज़रूरत कहाँ पे पड़ेगी, अभी वो करते हैं। ओके जी, आइए इसको बोर्ड पे करते हैं। जी पहले यूनिट को बनाने में कितना टाइम लगता है? सॉरी 20, क्यूमुलेटिव भी 20 होगा और इंक्रीमेंटल भी 20 होगा।
बीस।
लर्निंग रेट कितना है? यानी हमारा वक्त जो है वो 10-10% कम होगा, यानी इसको 0.9 से मल्टीप्लाई करें, बताइए 18। ओके, पहले एक कॉलम फिल कर लें या यूं करें, पहले कॉलम फिल कर लें। चलें जी, जैसे आप खुश, बताइए 16.2।
Sixteen point two.
अच्छा ये 90-90% मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ, आपने पेपर में ऐसे नहीं लिखना, बस ठीक है कि 90% कम हो रहा है, मैं तो समझाने के लिए लिख रहा हूँ। बताइए
Fourteen point five eight.
14 पॉइंट, ठीक है, बताइए Thirteen point two, Eleven point
Thirteen point Eleven point eight.
Eight zero.
Eight zero. ले जी, ये आपके पास एवरेज टाइम जो है वो वक्त के साथ साथ डिक्रीज हो रहा है क्योंकि खिलाड़ी आउट होते जा रहे हैं और स्कोर बनने की पेस कम होती जा रही है, इसलिए आपका एवरेज रन रेट भी नीचे आता जा रहा है। शुरू तो बहुत अच्छा किया था, पहले ओवर में चौदह स्कोर किए थे, चार ओवर में चालीस कर लिए थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता रन रेट आ गया नीचे, बहुत नीचे। ओके, वो भी नहीं हुआ। चले आगे चले। टोटल क्यूमुलेटिव टाइम मल्टीप्लाई करके आएगा, मल्टीप्लाई करके आएगा थर्टी सिक्स, बताइए
Sixty four point eight.
Sixty four point eight.
Sixty four point eight, Double one six point,
Double one six point six four. Six six four.
Two zero nine point nine two.
Two zero nine.
Two double one point two.
Three seven
Three seventy seven point nine.
बस ठीक है, पॉइंट्स की खैर है, थोड़ा बहुत पॉइंट ऊपर नीचे हो, खैर है। इंक्रीमेंटल कितना लगा सिक्सटीन, बताइए माइनस करके, Sorry
Twenty eight point eight. Twenty eight point eight.
Sir ये टू डबल वन थोड़ा है।
Fifty one point eight four.
एक सेकंड जी,
Two double one fifty one point eight four.
इसमें मसला है, ये कितना है
Yes sir, two double two double one point two sir.
नहीं sir.
Two zero nine point nine five sir.
देख लें बहरहाल जो कुछ भी
सर मेरी दूसरी अटेम्प्ट फिर सही बोलूँगा मैं।
Ninety three point
जी, Sorry
Ninety three point two eight. Ninety three point two eight. One sixty eight.
One sixty eight point
One sixty eight.
Ninety three point three
क्या है, बट ठीक है, पॉइंट्स की खैर है, थोड़ा बहुत पॉइंट ऊपर नीचे आ जाता है उसकी खैर है, इट्स ओके।
Ninety three point three one.
ओके, तो बेसिकली हमारा जो ये वक्त था वो हमें चाहिए था, जो पेपर में आपको चाहिए होगा, जो आपको कॉस्ट निकालने के लिए चाहिए होगा। ठीक होगी बात। अब यही सवाल हम करते हैं अलजेब्रिक मेथड से, जिसमें फॉर्मूला इज यूज्ड। जी अलजेब्रिक मेथड, इसमें एक बहुत ही मुनासिब और सिंपल सा फॉर्मूला इस्तेमाल होता है, y is equal to A x raise to power b। इसमें y क्या है जी, cumulative average time per unit, A is time required to produce first unit, x is the number of units produced or to be produced, और b है जी log of learning rate, और डिनोमिनेटर फिक्स रहेगा हमेशा log of 2। कैलकुलेटर में log होता है ना, मेरे से बेहतर इस्तेमाल कर सकते हैं आप। तो ये इसका फॉर्मूला है जी।
Log of learning rate divided by log of 2। ठीक है जी, अब यही सवाल हम करते हैं जी इस मेथड से, अलजेब्रिक मेथड से। प्लीज खामोशी से पहले सुनिएगा, बाद में नोट कर लीजिएगा। Time required to produce first unit 20, कितने यूनिट्स आपको बनाने का बोला गया 32, एक्स की जगह पे 32, और बी है log of learning rate. Learning rate सवाल में कितना है 90%, तो इसको आप लिखेंगे 0.9, और लॉग ऑफ 2 ये तो हमेशा लॉग ऑफ 2 ही रहेगा। इसको सॉल्व करके बताएं क्या आंसर आता है, 11.8। क्या आया आवर्स, 11.8 आवर। ओके, इसका मतलब क्या है जी? इसका मतलब ये है, प्लीज सुने, ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, सुने। अगर आप 32 यूनिट्स बनाते हैं तो 32 यूनिट्स बनाने पे जो एवरेज टाइम पर यूनिट आपका आएगा वो 11.8 आएगा। क्या यही चीज है?
Yes sir.
क्या ये चीज है? अगर हम 32 यूनिट्स बनाते हैं तो एवरेज टाइम हर यूनिट को बनाने का 11.8 आवर आएगा। ठीक हो गई बात। तो ये हमारा निकला जी cumulative average time per unit. ये बेसिकली हमने ये वाली फिगर निकाल ली। मुझे चाहिए टोटल टाइम फॉर 32 यूनिट्स। प्लीज खामोशी यार उसामा। टोटल टाइम फॉर 32 यूनिट्स, 32 यूनिट्स को निकालने का, बनाने का टाइम क्या 11.8 को 32 से मल्टीप्लाई कर देना चाहिए? बताइए।
Three seventy seven.
0.6 आवर्स। ले जी, ये देखें इसके बराबर है। ठीक है, तो ये आपके पास इसका आंसर आया। अब इसमें आप कोई भी यूनिट लगा लें, जो, जो मर्जी यूनिट आप उठा के लगा लें, आपका आंसर आ जाएगा। 31, 33, उन-, 29, 40, 2000, 5000, 50000। टेबल में तो अगर आपको कोई कहे एक हज़ार एक सौ अट्ठाईस का बनाओ, सॉरी, तो 128 के लिए आपको तमाम स्टेप से गुजरना पड़ेगा। यहाँ पे आप डायरेक्ट ही पहुंच सकते हैं। ठीक है, तो इट्स मच बेटर, uh, मेथड।
सर ये आसान भी हो।
ठीक है जी, चलें जी, एक एग्जाम्पल आप लिखिए और मुझे सॉल्व करके दें इसको अलजेब्रिक मेथड से, फिर इसमें एक और कहानी में ट्विस्ट है वो भी ऐड करते हैं। लिखिए जी एक एग्जाम्पल।
दस मिनट रह गए।
कैलकुलेट लेबर टाइम, यार ये, ये आवाज़ें तो नहीं ना आ रही इसमें, आ रही हैं, चल कोई बात नहीं, अब क्या हो सकता है, अब ये सब कुछ ज़िंदगी का हिस्सा है।
इंजॉय करें।
Calculate labour time, calculate labour time to produce, calculate labour time to produce 30 units, calculate labour time to produce 30 units, assuming, assuming learning rate of 80%, assuming learning rate of 80% will continue. Calculate labor time to produce 50 units, assuming, oh, sorry, 30 units, assuming learning rate of 80% will continue, will continue till first 30 units, will continue till first 30 units. Okay, करने सवाल अलजेब्रिक मेथड से
तो थर्टी यूनिट्स ही फाइंड करना था
क्या लिखवाया मैंने? कैलकुलेट लेबर टाइम,
टू प्रोड्यूस थर्टी यूनिट्स,
हाँ ठीक है,
और बाद में लर्निंग भी थर्टी यूनिट्स तक रहेगी।
हाँ तो, हाँ तो ठीक है, क्या इसमें मसला,
फिफ्टी टाइम
क्या टाइम, अच्छा वो भी चाहिए था, लिखें time taken to produce first unit is, हाँ तो इसके बगैर सवाल कैसे होना था। Time taken to produce first unit is 10 hours, time taken to produce first unit is 10 hours. Asghar बांट दीजिए आप उतनी देर जी, बाकी ज़रा 2 मिनट लगाएं, फॉर्मूला 2 मिनट में हो जाएगा। बड़ी नफासत से आपने कॉपी की है यार, बट ठीक है, अब हो गया तो करने पे। किताब ला दे भाई, मंडे को आ रही है, चलो
खुद को ही आएगी।
बुध को तो आप आएंगे।
तभी मिलेगा। पर्ची आई है।
नहीं किताब का ही हिस्सा है ये, आप किताब आएगी ना तो वहाँ पे मिल जाएगा आपको, फ़िलहाल इससे काम चलाएं आप, नहीं चिपकाने की ज़रूरत नहीं है, बस ये मंडे को किताब आएगी ना तो फिर आपका मसला हल हो जाएगा,
बाद में आके चिपकानी है। किताब नहीं होगी।
किताब में नहीं होगी। प्लीज़ खामोशी से सवाल करें, खामोशी से सवाल कीजिए। देख देख के कर रहा है उसामा, खुद नहीं कर रहा, फॉर्मूला देख रहा है, फॉर्मूला लिख तो लिया है, अब आगे देख रहे हैं वैल्यूज़ कौन सी कहाँ पुट करनी है।
फार्मूला
सर क्या ये 30 यूनिट्स को बनाने का टाइम है या 30 यूनिट्स को बनाने का एवरेज टाइम है? ये पर यूनिट है, तो मैंने सवाल में क्या पूछा है, 30 यूनिट्स का टाइम पूछा है, तो सर आप मुझे वो बताएंगे, आप मुझे एवरेज नहीं बताएंगे जी। ठीक है, हो गया जी सबका नोट। चलें जी, अब क्या करेगा उसामा? सवाल ही मिट गया, अब खुद करेगा उसामा।
अब मेरे दे गया।
ओके जी, फॉर्मूला रहेगा वही, y is equal to A x raise to power b. जी हमें तीस यूनिट्स का एवरेज टाइम चाहिए। बताइए भाई, पहले यूनि-, पहले यूनिट को बनाने में कितना टाइम है? दस। कितने यूनिट्स हैं? तीस। और लर्निंग रेट कितना है? Zero point eight divided by log of two. बताइए,
Five point three four five.
Three point three four hours per unit. पूरी बात लिखा करें यार, प्लीज खामोशी हो जाएगी थोड़ी सी। आवर्स पर यूनिट, ओके। तीस यूनिट बनाते हैं तो हर यूनिट को बनाने का एवरेज टाइम है थ्री पॉइंट थ्री फोर। मुझे बनाने हैं कितने? Total time for thirty units. Thirty into three point three four बताइए, one hundred point three six hours. लें जी, तीस यूनिट्स को बनाने में इतना टाइम लगेगा और इसको मैं अब लेबर रेट पर आवर्स से मल्टीप्लाई करके अपनी टोटल लेबर कॉस्ट निकाल लूँगा। ठीक होगी बात। लेकिन मसला है कि ये भी एग्जाम का लेवल नहीं है। अब जो बात होने लगी है ना वो एग्जाम का लेवल है। कॉन्सेप्ट है जी लर्निंग रेट स्टॉपेज। एग्जाम्पल लिखिए, यही एग्जाम्पल जो मैंने लिखवाई है ना, इसी को कॉपी पेस्ट करें। करना आपने ये है, calculate labour time to produce thirty units लिखवाया था ना, इसको फिफ्टी कर दें आप। जो भी आपको एग्जाम्पल लिखवाई ना, calculate labour time to produce thirty units assuming learning rate, इसमें आप labour time to produce thirty units को फिफ्टी यूनिट्स कर दें और एग्जाम्पल पूरी लिखें। फिर इस सवाल को करते हैं।
Four point eight three.
ओ, ओ भाई क्या कर, वो सोल्यूशन नहीं करना, मैंने एक भी क्वेश्चन लिखने को बोला है। लिखें क्वेश्चन यार, आप भी ना अजीब लोग हैं। लिखें सवाल, कैलकुलेट सवाल लिखें, छोड़े सारी बातें, सवाल लिखें। Calculate labour time to produce, सवाल लिखें, calculate labour time to produce fifty units, ये बोला था सवाल कॉपी पेस्ट कर लें as it is. Calculate labour time to produce fifty units assuming learning rate of eighty percent, assuming learning rate of eighty percent will continue, assuming learning rate of eighty percent will continue till first thirty units, till first thirty units, and time taken to produce first unit is ten hours.
Same चीज़ होता है।
ओके, मुझे बताइए अब सवाल में क्या, क्या मसला है? अब अब मसला ये है कि लर्निंग एक जगह पे जाके रुक जाएगी। अभी तक जो हम सवाल करते आए उसमें यही अज्यूम किया कि लर्निंग जो है वो चलती रहेगी, वक्त कम होता रहेगा, लेकिन यहाँ पे 30 यूनिट्स पे आके ना वक्त ज़रा रुक सा जाएगा और फिर अगले 50 तक वही वक्त चलता रहेगा, जब तक वर्ल्ड कप ख़त्म नहीं होता वही वक्त चलता रहेगा। ओके, तो भाई क्या मतलब है इसका? मुझे चाहिए 50 यूनिट्स का टाइम, वक्त कम हो रहा है 30 तक, तो मैं 31 से लेके 50 तक कैसे निकालूंगा?
वही जो लॉ
सर जो 30वें का टाइम है वही 31 से लेके 50 तक का टाइम है, तो इसका मतलब यह है मुझे पहले इस फॉर्मूला से 30 यूनिट्स का टाइम निकालना पड़ेगा, वो पहले 30 का टाइम आ गया, एक चीज मेरे पास ये आ गई। फिर मुझे 30वें का निकालना है, मैं 30वें का कैसे निकाल सकता हूँ? सर अगर मैं टोटल टाइम 30 का निकाल लूं और टोटल टाइम 29 का निकाल लूं, दोनों का डिफरेंस ले लूं, तो वो इंक्रीमेंटल वाली बात हो जाएगी, वो इंक्रीमेंटल वाली बात हो जाएगी, वही अगले 20 के लिए होगा। तो सर ये काम करना है एक्स्ट्रा आपने इसमें। अब करना कैसे इसको, आइए देखते हैं। तो ये अब जो एग्जाम्पल है ये दोबारा से सॉल्व होने लगी है, ये पिछली एग्जाम्पल है, ये अब जो दूसरी एग्जाम्पल लिखवाई है ये वो है। आपको ये बताया गया कि टोटल 50 यूनिट्स का टाइम चाहिए, लेकिन लर्निंग सिर्फ 30 तक है, तो सर आप ये फॉर्मूला 30 से ऊपर ले जा ही नहीं सकते, शदीद गुना वाली बात होगी। तो 10 इंटू 30 log of learning rate 0.8 divide by log of 2, बताइए कितना टाइम आता है? 3.34 आवर्स पर यूनिट। ठीक होगी बात। उसके बाद टोटल टाइम फॉर 30 यूनिट्स, इसको 30 से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, कितना आया जी? 100.36 आवर्स। ले जी, ये घंटे आपके पहले 30 के लिए आ गए। अब मुझे चाहिए 31 से लेकर 50 तक के लिए घंटे, लेकिन उसके लिए मुझे 30वें का चाहिए। सर ये टोटल 30 का है, 30वें का नहीं है, मुझे 30वें का चाहिए। 30वें के लिए मुझे 29 का पहले निकालना पड़ेगा। टोटल टाइम फॉर 29 यूनिट्स। यहां पे जरा ना पेन छोड़ दें, यहां पे जरा प्लीज पेन छोड़ दें। अगर मैं 29 यूनिट्स बनाऊंगा तो क्या मेरा फॉर्मूला यही रहेगा या इसमें कोई तब्दीली होगी? 30 की जगह 29 आएगा। Okay, time taken to produce first unit यही रहेगा, 30 की जगह 29 आ जाएंगे, लॉग वही रहेगा और लॉग ऑफ 2 भी वही रहेगा। इससे एवरेज टाइम आ जाएगा। अगर मैं 29 बनाता हूं तो पर यूनिट एवरेज आ जाएगा टाइम, मल्टीप्लाई बाय 29, 29 यूनिट्स का टाइम आ जाएगा। बताइए क्या आंसर आता है?
Eight point zero eight
98.09 कर लें आवर्स। प्लीज़ गौर कीजिए, प्लीज़ गौर कीजिए। अभी यहाँ पे ना स्टूडेंट एक गलती करता है। वो गलती ये होती है कि जब वो देखता है ना मैंने उनतीस को निकालना है, वो उनतीस को मल्टीप्लाई कर देता है इसके साथ। क्या ये ठीक है गलत है? ये गलत है भाई। सर ये तो एवरेज टाइम तब है जब आप तीस बनाते हैं, आपने तो उसके साथ मल्टीप्लाई करना है, जब आप उनतीस बनाएंगे तब एवरेज आएगा। तो इसका मतलब है इसके साथ तो आपने बिल्कुल नहीं करना, आपने उनतीस के लिए दोबारा से ये कैलकुलेशन करनी है। अभी उनतीस का टाइम आ गया, ये तीस का टाइम है, तो time required to produce, time for producing thirty units या थर्टीएथ यूनिट, थर्टीएथ यूनिट ये कैसे निकलेगा जी? हंड्रेड पॉइंट थर्टी सिक्स तीस का टाइम है, नाइन्टी एट पॉइंट जीरो नाइन उनतीस का टाइम है, डिफरेंस
Two point two seven.
Two point two seven hours. ले जी, तीसवें का ये टाइम है, तीसवें का ये टाइम है। अब यहां से आप निकाल लेंगे time taken to produce units from thirty one to fifty. अब कोई फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, ये टू पॉइंट टू सेवन ही कैरी होगा आगे तक। बीस यूनिट बनते हैं ना टोटल, बताइए Forty five point
Forty five point four.
Four.
Four hours. ले जी, अब एक घंटे आपके पहले तीस के ये निकले हुए हैं और अगले बीस के ये निकले हुए हैं, इन दोनों को टोटल करें जी। टोटल टाइम फॉर फिफ्टी यूनिट्स आपने वन प्लस टू करना है। बताइए जी, वन पे है हंड्रेड पॉइंट थ्री सिक्स आवर्स और टू पे कितना है जी, forty five point four four hours. बताइए
One forty five point seven.
Seven six hours. लें जी, ये आपके पास आंसर आ गया। इसको मल्टीप्लाई करें लेबर रेट के साथ, अगर सवाल में मौजूद है, टोटल लेबर कॉस्ट निकाल लें। तो ये एग्जाम लेवल है जिसमें वो एक जगह पे जाके लर्निंग को रुकवा देगा। ठीक होगी बात? ओके, नोट अब करें, बस आपके दो से तीन मिनट चाहिए और उसके बाद हम क्लास ख़त्म करते हैं। जो नोट करता जाए वो प्रैक्टिस सेट पे आता जाए, प्रैक्टिस सेट के आठ पे आता जाए। जी ये चीज़ मैं दोबारा बता देता हूँ, सॉरी
हमने थर्टी यूनिट से निकाल के कितना टाइम वन
जी जी
नहीं है तो
लेकिन ये तो स्टैंडर्ड निकल आया ना।
नहीं, स्टैंडर्ड का क्या मतलब है?
सर इसमें भी आपने फिर सर एक्टिविटी से मल्टीप्लाई करेंगे।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि आगे लर्निंग तो है ही नहीं। जो टाइम तीसवें को लगना है वही टाइम आगे इकतीसवें को भी लगना है, बत्तीसवें को भी लगना है, तैंतीसवें को भी लगना है, पचास तक वही टाइम लगना है, तो मल्टीप्लाई कर दें। ओके, जैसे नॉर्मल हम पहले क्या करते थे जब लर्निंग नहीं होती थी, हम कहते थे एक यूनिट को बनाने में दो घंटे लगते हैं, पचास यूनिट बनाए तो पचास इंटू टू ही करते थे ना, तो वो स्टैंडर्ड होता था जब लर्निंग नहीं होती थी। तो अब लर्निंग नहीं है तो यही करें। आइए जी प्रैक्टिस सेट आठ पे पहुंच गए सारे। Henry company provide skill labour to the building trade. They have recently been asked by a builder to bid for a kitchen fitting contract for a new development of 600 identical apartments. ठीक है, HC has not worked for this builder before. Cost information for the new contract is as follows. Labor for the contract is available. HC expects that the first kitchen will take 24 man hours to fit. Time required to produce first unit आ गया. But thereafter the time taken will be subject to a 95% learning rate. Learning rate भी आ गया. After 200 kitchens are fitted, the learning rate will stop. 200 पे रुक जाएगी and the time taken for the 200th kitchen will be the time taken for all the remaining kitchens. तो मेरे ख्याल में शायद यही वर्किंग आपको करनी पड़ेगी। Okay, labour cost rupees fifteen per hour ले जाइए, उसने आपको ये भी दे दिया। लेबर रेट से मल्टीप्लाई करेंगे लेबर कॉस्ट आ जाएगी। आगे जो लिखा ना ओवरहेड्स आर अब्जॉर्ब्ड, इसको छोड़ देंगे, आपको समझ नहीं आएगी अभी ये। उसके बाद टेबल को भी छोड़ दें, H C normally works around ये भी छोड़ दें, H C uses high low method ये भी छोड़ दें। The learning of equation is y is equal to x plus b raise to power b, sorry आगे लिखा हुआ है ये तो आपको पता ही है। रिक्वायर्ड कैलकुलेट टोटल कॉस्ट लिखा हुआ है, आपने सिर्फ लेबर कॉस्ट निकालनी है, टोटल कॉस्ट अभी नहीं निकालनी। ओके, बी पे आइए। If the second kitchen alone is expected to take 21.6 man hours to fit, demonstrate how the learning rate of 95% has been calculated. ये इंशाल्लाह हम कल करेंगे कि ये रेट कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक होगी बात। एक ये प्रैक्टिस सेट आपका होमवर्क है और एक जो ये सवाल आपको अभी दिया गया पास पेपर, ये आपका होमवर्क है। कल इंशाल्लाह इस प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन को भी करेंगे और इस पास पेपर वाले सवाल को भी करेंगे, और मुझे उम्मीद है कि कल आप सारे क्लास में मौजूद होंगे। अल्लाह हाफिज़।